डियर स्टूडेंट्स, मैं आज की इस वीडियो में Class 10 Life Science के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक को लेकर आया हूँ। टॉपिक है other names of the following. तो यहाँ पर Life Science की कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक का यहाँ पर नाम है, तो उस टॉपिक का जो और भी नाम है, ठीक है, तो उसको मैं बताने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। नंबर वन है हाइपोथैलेमस। तो हाइपोथैलेमस को क्या बोलते हैं? Master coordinator. अब मास्टर कोऑर्डिनेटर क्यों कहते हैं? क्योंकि हाइपोथैलेमस से जो है कुछ हार्मोन रिलीज होते हैं, तो ये हार्मोन क्या करते हैं, ये मास्टर ग्लैंड से निकलने वाले जो हार्मोन है उसको सिग्नलिंग करते हैं, मतलब सिग्नल देते हैं कि कब रिलीज़ होना होगा, कब रिलीज़ नहीं होना होगा, ठीक है। तो इसीलिए इसको हाइपोथैलेमस को मास्टर कोऑर्डिनेटर बोलते हैं। अब नंबर टू है पिट्यूटरी ग्लैंड। तो इस ग्लैंड को क्या कहते हैं? Master gland. तो अब मास्टर ग्लैंड क्यों कहते हैं इसको? क्योंकि इस ग्लैंड से जो भी हार्मोन रिलीज़ होते हैं तो ये हार्मोन क्या करते हैं, और भी जो, आ, ग्लैंड है उससे निकलने वाले या फिर उससे रिलीज़ होने वाले हार्मोन्स को क्या करते हैं, कंट्रोल करते हैं, इसलिए इसको मास्टर ग्लैंड कहते हैं। नंबर थ्री है एडीएच। एडीएच का और एक नाम है वैसोप्रेसिन, ठीक है, याद रखिएगा। तो यहाँ पर मैं जितना भी यहाँ पर अदर्स नेम बताने वाला हूँ तो इनमें से एग्जाम का, एग्जाम में आने का जो चांस है तो इनमें से आ सकता है। तो जितने भी, अ, बुक्स में दिए गए हैं तो पूरा यहाँ पर मैंने, अ, लिखा है, तो आप लोग देखिए ध्यान से। नंबर फोर है ऑक्सीटोसिन। तो ऑक्सीटोसिन को क्या बोलते हैं? लव हार्मोन या फिर कडल हार्मोन। अब ऐसा क्यों कहते हैं? क्योंकि ऑक्सीटोसिन एक ऐसा हार्मोन है जिसकी वजह से, जिसकी रिलीज़ के बाद जो हम लोगों को क्या होता है, कोई भी चीज़ देखने में अच्छा लगता है, मतलब लव फीलिंग होता है हम लोगों को। कोई जैसे कि छोटे बच्चों को देख करके या फिर कोई फ्लावर को देख करके, ठीक है, तो इसीलिए इसको लव हार्मोन बोलते हैं। तो हमारे हार्ट में जो है लव फीलिंग आते हैं। उसके नंबर फाइव है इंसुलिन। इंसुलिन को क्या कहते हैं? एंटी डायबिटोजेनिक हार्मोन, ठीक है, या फिर एंटी डायबिटीज़ हार्मोन भी बोल सकते हैं। तो इसलिए इसको कहते हैं क्योंकि जब ये हार्मोन कब रिलीज़ होती है, जब हमारे बॉडी में शुगर लेवल जो है ज़्यादा हो जाता है, ठीक है, या फिर ग्लूकोज ज़्यादा हो जाता है। तो ज़्यादा जब होता है तो ये पैनक्रीज से रिलीज़ होता है और क्या करते हैं, ये ग्लूकोज को कम करते हैं। नंबर सिक्स है ह्यूमन आई। तो ह्यूमन आई को क्या कहते हैं, और जो नाम है इसका ऑर्गन ऑफ विजन और फोटो रिसेप्टर, ठीक है। ऑर्गन ऑफ विजन, विजन का मतलब देखना, देखने वाले ऑर्गन। फोटो रिसेप्टर मतलब फोटो, फोटो मीन्स क्या होता है, लाइट, रोशनी, और रिसेप्टर मतलब एक्सेप्ट करने वाला, तो फोटो रिसेप्टर, ठीक है। तो हम लोग, क्योंकि हम लोग रोशनी के हेल्प से या फिर लाइट के हेल्प से ही देख सकते हैं, इसलिए इसको फोटो रिसेप्टर बोलते हैं।
नंबर सेवन है राइबोसोम। तो राइबोसोम को क्या कहते हैं? Protein factory. अब राइबोसोम क्या है? एक सेल ऑर्गेनल है। से, सेल ऑर्गेनल क्या है? मतलब एक जो है आइडियल सेल में क्या होते हैं, टोटल फोर्टीन पार्ट्स होते हैं। तो फोर्टीन पार्ट में से एक राइबोसोम है, ठीक है। अब इसको क्या कहते हैं? प्रोटीन फैक्ट्री, क्योंकि एक खुलिया में या फिर एक सेल में जितने भी प्रोटीन की रिक्वायरमेंट होती है तो ये पूरे राइबोसोम ही तैयार करते हैं, इसलिए इसको प्रोटीन फैक्ट्री कहते हैं। नंबर एट माइटोकॉन्ड्रिया। तो माइटोकॉन्ड्रिया को क्या कहते हैं? Power house. तो आप लोग जल्द से जल्द कमेंट करके बताइए कि इसको पावर हाउस क्यों कहते हैं माइटोकॉन्ड्रिया को। नंबर नाइन है एमाटोसिस। एमाटोसिस को क्या कहते हैं? Direct cell division. और एक चीज़ यहाँ पर देख लीजिए, क्योंकि सेल डिवीजन जो होते हैं वो तीन टाइप के होते हैं, या फिर उसका सेल डिवीजन का तीन प्रोसेस है। नंबर वन है एमाटोसिस, नंबर टू है माइटोसिस, नंबर थ्री है मेयोसिस, ठीक है। तो एमाटोसिस को क्या कहते हैं? डायरेक्ट सेल डिवीजन, क्योंकि इसमें स्पिंडल फाइबर्स नहीं बनते, इसलिए इसको डायरेक्ट सेल डिवीजन कहते हैं। और डायरेक्ट एक न्यूक्लियस जो है दो पार्ट में डिवाइड होकर के दो नया सेल बनते हैं, तो इसलिए इसको डायरेक्ट सेल डिवीजन कहते हैं। नंबर टेन माइटोसिस। तो माइटोसिस को क्या कहते हैं? इक्वेशनल सेल डिवीजन, क्योंकि ये जो एक सेल से डिवाइड होकर दो सेल बनते हैं तो वो सेल में क्या होते हैं, जो क्रोमोसोम नंबर है वो असल वाले सेल से एक जैसे होते हैं। मतलब जितना वो एक मैच्योर सेल जब डिवाइड हुआ तो दो बना, तो मैच्योर सेल में जितना होता है तो उसमें वो जो डॉटर सेल है उसमें भी उतना ही क्रोमोसोम होते हैं, तो इसलिए इसको इक्वेशनल सेल डिवीजन बोलते हैं। उसके बाद देखिए नंबर इलेवन है मेयोसिस। मेयोसिस को रिडक्शनल सेल डिवीजन बोलते हैं, क्योंकि इसमें आधी हो जाते हैं, जो क्रोमोसोम नंबर होते हैं वो आधी हो जाती है, इसलिए इसको रिडक्शनल सेल डिवीजन कहते हैं। नंबर ट्वेल्व है हेमोफीलिया। तो हेमोफीलिया को क्या कहते हैं? रॉयल डिजीज, क्योंकि ये जो अब ये हेमोफीलिया क्या है, तो हेमोफीलिया एक जेनेटिक डिजीज़ है, मतलब जेनेटिक या फिर डीएनए में या फिर क्रोमोसोम में होने वाले एक तरह की डिजीज़ है, ठीक है, हेमोफीलिया। अब ये जितने भी जेनेटिक डिजीज़ है ये लाइलाज बीमारी है और इस बीमारी का नाम जो है रॉयल डिजीज़ कहते हैं। क्योंकि रॉयल डिजीज़ इसलिए कहते हैं क्योंकि ये बीमारी ज़्यादातर जो आ, पास्ट में ज़्यादातर अमीर फैमिली में, मतलब रिच फैमिली में या फिर रॉयल फैमिली में ही ये बीमारी जो है देखी गई, तो इसलिए इसको रॉयल डिजीज़ कहते हैं।
अब देखिए साइंटिफिक नेम, तो आप लोगों की Life Science की बुक में जो आने वाले Madhyamik Pariksha है तो उनमें जो है सिलेबस के मुताबिक जो है तीन साइंटिफिक नेम है। तो नंबर वन है पी, पी प्लांट मतलब मटर का पौधा। तो अब मटर का पौधा जो है ये जो मेंडल का चैप्टर है, जो हेरिडिटी का चैप्टर है उसमें है, तो इसलिए उसका साइंस नाम आ सकता है। तो पी का साइंस नाम पीजम सटिवम है। उसके बाद टच मी नॉट, तो ये जो है ये फर्स्ट चैप्टर में है जो मूवमेंट ऑफ प्लांट है, ठीक है। ये फोटोटैक्टिक जैसे टैक्टिक मूवमेंट, ट्रॉपिक मूवमेंट, उसके बाद नेस्टिक मूवमेंट है, तो इस चैप्टर में दिया गया है टच मी नॉट। तो टच मी नॉट का और एक आ, नाम है मिमोसा, ठीक है। तो इसका जो साइंसी नाम है देखिए मिमोसा पडिका है। उसके बाद देखिए नंबर थ्री फोर ओ क्लॉक प्लांट, ठीक है। तो इसका एक साइंस है, अब ये कहाँ पर है, ये भी हेरिडिटी चैप्टर में है, ठीक है। तो इसका साइंसी नाम है मिराबिलिस जलापा। तो मैं यहाँ पर इस वीडियो में जो है कुछ Life Science की बहुत ही इंपॉर्टेंट जो है टॉपिक है उसके अदर्स नेम्स को बताया। तो इसमें समझ में कोई भी प्रॉब्लम हो तो कमेंट करके जरूर बताइए। So thank you for watching, thank you for listening, have a nice day.